तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Bestan Banks में, जहां पर हम हमेशा आपके लिए बैंकिंग और फाइनेंस से रिलेटेड वीडियोस लाते ही रहते हैं। दोस्तों, यदि आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर से एक zero balance saving account open करना चाहते हैं, जहां पर आपको एक भी रुपये मेंटेन करने की जरूरत ना पड़े, तो यहां पर axis bank आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस प्रकार से axis bank में एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट के लिए आवेदन कर सकते हैं और उसे ऑनलाइन ही ओपन करवा सकते हैं। दोस्तों, इस अकाउंट में खास बात यह है कि यहाँ पर आपको जीरो बैलेंस की फैसिलिटी मिल जाती है, आपको यहाँ पर एक भी रुपये मेंटेन करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर अकाउंट ओपन करने के बाद बाकी सारे जैसे कि सुविधाएं, जैसे कि आपको ATM card, mobile banking, internet banking, passbook, chequebook, chequebook की भी सुविधा यहाँ पर आपको बड़ी आसानी से यहाँ पर देखने को मिल जाती है। दोस्तों, चलिए अब देख लेते हैं किस प्रकार से आपको axis bank में एक जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट के लिए आवेदन करना है और उसे ऑनलाइन किस प्रकार से खुलवाना है। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि हमारे आने वाले आगे के वीडियोज़ आपको सबसे पहले मिल सकें। दोस्तों, सबसे पहले अकाउंट को ओपन करने के लिए आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में axis bank के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इस वाले वेबसाइट पे आ जाइएगा, या फिर आपको गूगल पे चले जाना है और जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है axis bank. जैसे ही आप axis bank सर्च कीजिएगा, यहाँ पर जो सबसे पहला वाला वेबसाइट खुल करके आएगा axis bank का ऑफिशियल वेबसाइट है ये, इसी पर आपको क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन कीजिएगा, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है उसी वाले वेबसाइट पर यहाँ पर डायरेक्टली आ जाइएगा। अब यहाँ पर अकाउंट के लिए अप्लाई करने के लिए आपको एक्सप्लोर प्रोडक्ट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर आपको सेविंग अकाउंट वाले सेक्शन पे क्लिक करना होगा। दोस्तों, जैसे ही आप सेविंग अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर एक नया सा पेज खुल करके आ जाएगा, जहाँ पर axis bank में जितने भी सेविंग अकाउंट ओपन होते होंगे उन सभी का लिस्ट यहाँ पर खुल करके आ जाएगा, जैसा कि आप मैं आपको यहाँ पर दिखा पा रहा हूँ। यहाँ पर axis bank का जो भी अकाउंट होंगे सभी का लिस्ट देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। हमें यहाँ पर जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करना है तो हमें यहाँ पर सबसे नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद हमें यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बेसिक सेविंग अकाउंट, हमें इसी अकाउंट को ओपन करना है। दोस्तों, यदि आप कोई और ऑप्शन को सेलेक्ट करोगे, कोई और अकाउंट को ओपन करोगे तो वहाँ पर जीरो बैलेंस की फैसिलिटी आपको नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर बेसिक सेविंग अकाउंट को आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर मैं आपको इस अकाउंट के कुछ फीचर्स बता देता हूँ। यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं, इस अकाउंट पे आपको डेबिट कार्ड जो मिलेगा वो आपको रुपए कंपनी का डेबिट कार्ड मिल जाएगा, जिसका लिमिट जो है यहाँ पर आपको चालीस हज़ार रुपये प्रतिदिन देखने को मिल जाएगा। यानी आप जो है अपनी एटीएम कार्ड से चालीस हज़ार रुपये तक का कैश विड्रॉल या फिर ट्रांजेक्शन जो है यहाँ पर कर सकते हो रोज के रोज। इसके अलावा यहाँ पर आपको कुछ प्रोडक्ट फीचर मिल जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर आपको free unlimited cash deposit and four free withdrawal per month. यहाँ पर आपको कैश डिपॉजिट करने में किसी भी तरीके के चार्ज नहीं लगेंगे, यहाँ पर आप अनलिमिटेड कैश डिपॉजिट कर सकते हैं। इसके अलावा आप जो है पैसे को निकालते हैं यहाँ पर चार बार तो आपको किसी भी तरीके के चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे। लेकिन यदि आप चार बार से ज़्यादा यदि पैसे को निकालते हैं, चाहे वो एटीएम कार्ड से हो या फिर किसी भी तरीके से आप पैसे को निकालते हैं, तो आपको यहाँ पर चार्जेस बैंक को देने पड़ेंगे।
यहाँ पर कुछ और भी डिटेल है, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको एक्सप्लोर मोर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर मैं क्लिक करके आपको और भी डिटेल बताता हूँ। आप चाहें तो ज़्यादा डिटेल इसके बारे में पढ़ सकते हैं एक्सप्लोर मोर वाले बटन पर क्लिक करने के बाद। यहाँ पर इसका सारा डिटेल जो है खुल करके आ चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अकाउंट जीरो बैलेंस अकाउंट है, यहाँ पर इसकी प्रूफ भी यहाँ पर दी गई है। अब चलिए आपको बताते हैं किस प्रकार से आपको जो है यहाँ पर अकाउंट को ओपन करना है। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, इस अकाउंट को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको तीन परसेंट से चार परसेंट इंटरेस्ट भी देखने को मिल जाएगा। अब चलिए हम बैक चलते हैं और अकाउंट को ओपन करके आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार से आपको अकाउंट ओपन करना है, अकाउंट के लिए अप्लाई करना है। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर जो है अकाउंट ओपन करने के लिए आपको फिर से उसी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर बेसिक सेविंग अकाउंट वाले ऑप्शन को, इसी ऑप्शन पे थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको गेट और कॉल बैक का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली हमें गेट और कॉल बैक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। दोस्तों जैसे ही हम गेट और कॉल बैक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमें थोड़ा सा वेट करना होगा। अब हमारे सामने एक छोटा सा फॉर्म खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर हमें क्या करना है, इस फॉर्म को सबसे पहले फिल करना होगा। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर सबसे पहले हमें अपना नाम फिल करना होगा, उसके बगल में यहाँ पर हमें अपना ईमेल आईडी, उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल करना होगा। चलिए फटाफट से हम अपना नाम, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी फिल कर लेते हैं। दोस्तों नाम, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को भरने के बाद यहाँ पर हमें स्टेट सेलेक्ट करना होगा। तो हमें यहाँ पर सिंपली स्टेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके हमारा जो भी राज्य है उसे हमें सेलेक्ट कर लेना होगा। यहाँ पर हमने अपना स्टेट सेलेक्ट कर लिया है। स्टेट को सेलेक्ट करने के बाद हमें सिटी सेलेक्ट करना होगा। तो सिंपली हमें सिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जिस भी सिटी से हम बिलोंग करते हैं उस सिटी को यहाँ से हमें सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर हमें एक कैप्चा कोड देखने को मिल जाएगा। सिंपली इस वाले कैप्चा कोड को हमें इस बॉक्स में यहाँ पर सेम टू सेम भर देना है। तो चलिए हम अपना कैप्चा कोड भर लेते हैं। दोस्तों हमने अपने यहाँ पर कैप्चा कोड भर लिया है, इसके अलावा सारा डिटेल हमने भर लिया है। अब यहाँ पर हमें छोटा सा टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स नीचे देखने को मिलेगा, हमें इसी पे क्लिक कर देना है, यानी इस पे टिक कर देना है। टिक करने के बाद इसी के नीचे हमें सबमिट वाला बटन देखने को मिल जाएगा, हमें अब सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना होगा। दोस्तों जैसे हम सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल करके आ जाएगा, जहाँ पर लिखा जाएगा stay home stay safe with Axis bank customer support. दोस्तों पहले की यदि बात करें तो पहले हमें जो है यहाँ पर एक रेफरेंस नंबर देखने को मिल जाता था, यानी टोकन नंबर, और उस नंबर से हमें अकाउंट को ओपन करना होता था। लेकिन अब मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ, अब यहाँ पर कस्टमर के केयर की तरफ से आपके पास एक कॉल आएगा। उस कॉल में यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आपको किस प्रकार से अकाउंट ओपन करना है, तो वहाँ पर आपको बोलना होगा कि हमें ऑनलाइन अकाउंट ओपन करना है। वहाँ पर आपका जो है अकाउंट कस्टमर केयर के द्वारा कुछ डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे, आपके कुछ डिटेल मांगे जाएंगे और वहाँ पर आपका अकाउंट यदि ऑनलाइन पॉसिबल होगा तो ओपन कर दिया जाएगा। और यदि कस्टमर केयर अकाउंट को ओपन नहीं करते हैं तो आपको उनसे बोलना होगा कि हमारे एरिया में डोर स्टेप बैंकिंग का सर्विस हमें प्रोवाइड कर दीजिए। इसमें क्या होगा कि बैंक के जो कर्मचारी हैं वो आपके घर पे आएंगे और आपके खाते को खोल करके चले जाएंगे।
इसके अलावा यदि ये भी काम नहीं करते हैं तो आपको उनसे टोकन नंबर मांग लेना है, या फिर आपने जो भी यहाँ पर फॉर्म डाला है उसका एक नंबर होता है वो आपको उनसे मांग लेना है। मांगने के बाद आपको क्या करना है, वो नंबर लेकर के आपको ब्रांच में चले जाना है और आपको उसको उस नंबर को दिखाना है कि हमने ऑनलाइन अप्लाई किया था। वहाँ पर ब्रांच वाले बोलते हैं कि नहीं, हम अकाउंट नहीं ओपन करेंगे, axis bank में zero balance account open नहीं होता है। लेकिन यहाँ पर आपको बताना है कि हमने ऑनलाइन इसके लिए आवेदन किया था और axis bank के वेबसाइट पर ये अवेलेबल भी है और आपको वो टोकन नंबर यानी जो भी आप नंबर आपको मिलेगा वो आपको वहाँ पर दे देना है। तो यहाँ पर जो है इस प्रकार से वो अकाउंट को ओपन कर देंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि हमने आपको बता दिया किस प्रकार से अकाउंट को ओपन करना है। यदि आपके पास, यदि आपके डेस्कटॉप में या फिर मोबाइल में आपको यदि यहाँ पर कोई नंबर देखने को मिल जाता है, रेफरेंस नंबर या फिर टोकन टोकन नंबर, तो आप उस नंबर को यहाँ पर सेव करके अकाउंट को ब्रांच में जाके ओपन करा सकते हैं बड़ी आसानी से। यहाँ पर आपको बहुत कम समय लगेगा, इसका फ़ायदा यही है। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और इस पर कमेंट जरूर करें और ऐसे ही वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।